नमस्कार, मैं सुशील आप सभी का Competition fighter के एन सी बेस्ड प्रोग्राम में स्वागत करता हूं। एन के साथ साथ हम महेश बर्नवाल के अवधारणाओं को भी समझने की कोशिश करेंगे, क्योंकि एक बार एन फिर दूसरी पुस्तकें पढ़ने का वो केवल लुभावना ये सब चीज़ें नहीं करने का है। यहाँ पर सीधे सीधे हम एन को उठाकर ज्योग्राफी की तमाम अवधारणाओं को एक साथ पढ़ेंगे। आज ज्योग्राफी का पार्ट फाइव है। अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे कि आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का पार्ट फाइव। अभी तक हम लोग ग्रहों को पढ़ चुके हैं, उपग्रह को देखते हैं। उपग्रह जो ग्रह के चारों ओर चक्कर लगाते हैं। हम लोग ग्रह में देखा था कि सूर्य है, सूर्य के चारों ओर ग्रह चक्कर लगा रहे हैं लगातार, और इन ग्रहों के चारों ओर जो पिंड चक्कर लगाएंगे वह जाहिर सी बात है कि अगर ग्रह का चक्कर लगा रहे हैं तो ग्रह सूर्य का चक्कर लगा रहा है, तो ये भी सूर्य के चारों ओर जाएंगे ग्रह के चक्कर लगाते लगाते। तो ऐसे पिंड जो किसी ग्रह के चारों ओर चक्कर लगाते हैं जिनका खुद का प्रकाश व उष्मा नहीं होता है, जिस प्रकार से पृथ्वी को प्रकाश व उष्मा सूर्य से प्राप्त होता है, उसी प्रकार से पृथ्वी के चारों ओर जो ग्रह चक्कर लगा रहा है वो हमारा ग्रह है चंद्रमा, इसको भी प्रकाश व उष्मा सूर्य से प्राप्त होता है, इसीलिए यह चमकता दिखाई देता है। तो ग्रह उन्हीं ग्रह के चारों ओर जो चक्कर लगाते हैं उन्हें उपग्रह कहते हैं। पृथ्वी हमारा एक ग्रह है जिस पर हम लोग रहते हैं, अनोखा ग्रह है, जीवन की अनुकूल दशाएं हैं यहाँ पर। और पृथ्वी का एकमात्र प्राकृतिक उपग्रह चंद्रमा है। चंद्रमा चंद्रमा के बारे में अगर देखा जाए तो चंद्रमा की अगर हम सतह के बारे में पढ़ें कि चंद्रमा की सतह कैसी है, वहाँ पर उच्चावच कैसे हैं, उच्चावच का मतलब गर्त, गड्ढे और ऊंचे ऊंचे पर्वत, इन सब का अध्ययन सेलेनोग्राफी कहलाता है। एफ बी केलर ने बताया था कि चंद एफ बी केलर ने बताया था कि चंद्रमा पृथ्वी का ही भाग है, यानी वह पृथ्वी से ही उत्पन्न हुआ है। तो इस बात को आप ध्यान दीजिएगा, यह चंद्रमा पृथ्वी का ही अंश है, इसलिए वह पृथ्वी के चारों चक्कर लगाता है। ये एफ बी केलर ने बताया था, मैं नहीं बता रहा हूँ, जो उन्होंने कहा था मैंने वही बता दिया। इस कथन में भ्रांति हो सकती है, या ज़रूरी नहीं है कि यह कथन सही ही हो, क्योंकि सौरमंडल की उत्पत्ति गैसों से हुई है तो ये भी गैसों से माना जाता है, लेकिन एफ बी केलर ने ऐसा बताया है। चंद्रमा पृथ्वी के चारों ओर चक्कर लगा रहा है और पृथ्वी और चंद्रमा के बीच की दूरी जो है तीन लाख चौरासी हज़ार चार सौ किलोमीटर है। अधिकतम दूरी जो, अधिकतम का मतलब औसत दूरी एवरेज जो है तीन लाख चौरासी हज़ार चार सौ किलोमीटर है।
कभी-कभी चंद्रमा पृथ्वी के बहुत पास आ जाता है, कभी-कभी चंद्रमा पृथ्वी से बहुत दूर चला जाता है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जो ये मान लेते हैं ये पृथ्वी है और ये पृथ्वी के चारों ओर कक्षा है जिसमें चंद्रमा चक्कर लगा रहा है। तो जब चंद्रमा यहाँ पर है तब ये दूरी बहुत ज़्यादा है, ये दूरी बहुत ज़्यादा है, तो इस दूरी को अपोजी कहते हैं। अपोजी यहाँ पे लिखा हुआ है A P O G double E, apogee कहा जाता है। तीन ये होता है चार लाख छः हज़ार किलोमीटर। और जब चंद्रमा यहाँ पर आ जाता है तो ये पृथ्वी से बहुत करीब होता है, तीन लाख चौंसठ हज़ार किलोमीटर ये न्यूनतम दूरी होती है, इसको पेरिजी कहते हैं, पेरिजी कहा जाता है। तो जब चंद्रमा पृथ्वी से अधिकतम दूरी पर होता है चार लाख छः हज़ार किलोमीटर की दूरी पर, तो उसको अपोजी कहते हैं। क्यों होता है? क्योंकि उसका पथ ही ऐसा है परवलयाकार, तो कभी पास कभी दूर होता है। और जब यहाँ, यहाँ पर देखिए, जब चंद्रमा तीन लाख चौंसठ हज़ार किलोमीटर की दूरी पर होता है, न्यूनतम दूरी पर, इसको पेरिजी कहते हैं। इस तरह से चंद्रमा चक्कर लगा रहा है। ये सूर्य है, ये पृथ्वी है, ये पृथ्वी की चारों ओर चंद्रमा चक्कर लगा रहा है अपनी कक्षा में। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। यहाँ पर हम लोग अपोजी और पेरिजी के बारे, बारे में देखते हैं। ये है चंद्रमा और ये है चंद्रमा। चंद्रमा की दो स्थितियों को दिखाया गया और ये है अर्थ, पृथ्वी। तो ये है चंद्रमा जब पृथ्वी से दूर है, ये अपोजी कहलाता है। और ये जब चंद्रमा पृथ्वी के पास में, इसको पेरिजी कहते हैं। जब पास में होगा तो जाहिर सी बात है कि चंद्रमा बड़ा दिखाई देगा। जब पास में होगा तो चंद्रमा बड़ा दिखाई देगा, चौदह प्रतिशत बड़ा दिखाई देता है और तीस प्रतिशत अधिक चमकीला दिखाई देता है जब चंद्रमा पृथ्वी के पास होता है पेरिजी की अवस्था में। इससे पेरिजी फुल मून कहा जाता है या इसी को सुपर मून कहा जाता है। सुपर मून और कुछ नहीं है। जब चंद्रमा पृथ्वी के बहुत पास में होता है तब चंद्रमा बहुत ज़्यादा चमकीला, तीस प्रतिशत अधिक चमकीला और चौदह प्रतिशत अधिक बड़ा दिखाई देता है। इस अवस्था को पेरिजी फुल मून कहा जाता है या इसी को सुपर मून कहा जाता है। और जब चंद्रमा दूर होता है, चार लाख छः हज़ार किलोमीटर की दूरी पर होता है, कहाँ से? पृथ्वी से। इस अवस्था को अपोजी कहते हैं। इसमें चंद्रमा छोटा दिखाई देता है, कम चमकीला दिखाई देता है, इसको माइक्रोमून कहते हैं। उम्मीद करता हूँ ये चीज़ आपको समझ में आया होगा।
चंद्रमा का द्रव्यमान पृथ्वी के द्रव्यमान की तुलना में अगर अनुपात देखा जाए तो एक अनुपात इक्यासी का अनुपात है। चंद्रमा का अगर एक द्रव्यमान है तो पृथ्वी का इक्यासी, ये अनुपात है एग्जैक्ट इक्यासी दशमलव तीन, एक अनुपात इक्यासी दशमलव तीन। <clears throat> सॉरी। चंद्रमा का व्यास पृथ्वी के व्यास का एक चौथाई है। अगर ये चंद्रमा है तो पृथ्वी जितना है उसका एक चौथाई ये चंद्रमा का व्यास है, मतलब यहाँ से लेकर यहाँ तक एक चौथाई, तीन हजार चार सौ छिहत्तर किलोमीटर का व्यास है चंद्रमा का। चंद्रमा पृथ्वी के चारों ओर चक्कर लगा रहा है और चंद्रमा अपने अक्ष पर इस तरह से घूर्णन गति भी कर रहा है लट्टू की ओर। पृथ्वी के चारों ओर भी चक्कर लगा रहा है तो पृथ्वी के चारों ओर चक्कर लगाने में जो समय लगेगा उसको परिक्रमण काल कहेंगे। अपने अक्ष पर भी घूम रहा है तो अपना ही एक चक्कर लगाने में भी जो समय लगेगा उसको घूर्णन काल कहेंगे। ये दोनों समय बराबर होता है, सत्ताईस दिन सत्ताईस दिन, सात घंटे सात घंटे, तिरालीस मिनट तिरालीस मिनट, ग्यारह दशमलव चार सेकेंड ग्यारह दशमलव चार सेकेंड। तो परिक्रमण काल और घूर्णन काल दोनों बराबर होता है, सत्ताईस दिन सात घंटे तिरालीस मिनट ग्यारह दशमलव चार सात सेकेंड। इसीलिए ये दोनों समय बराबर, जितने समय में पृथ्वी के चारों ओर चक्कर लगाता है उतने समय में भी अपने अक्ष पर भी घूम जाता है। इसलिए हम पृथ्वी से चंद्रमा के केवल एक ही भाग को देख पाते हैं, उसके पीछे वाले भाग को नहीं देख पाते हैं। इस बात को आप याद रखिए, चंद्रमा पर किसी भी प्रकार का वायुमंडल नहीं पाया जाता है, जिस तरह से पृथ्वी पर है जो हम लोग सांस ले रहे हैं, पेड़ पौधे जीव जंतु समस्त वनस्पतियाँ जीवित हैं वायुमंडल के कारण, जल के कारण। चंद्रमा पर ऐसा नहीं है। उसका कारण हो सक हो है वहाँ का पलायन वेग। चंद्रमा पर पलायन वेग बहुत कम है, दो दशमलव तीन आठ किलोमीटर पर सेकेंड, और पृथ्वी पर जो पलायन होता है ग्यारह दशमलव दो किलोमीटर पर सेकेंड होता है। इसका कहने का मतलब क्या है कि अगर हम किसी वस्तु को ग्यारह दशमलव दो किलोमीटर पर सेकेंड की स्पीड से फेंक दें पृथ्वी पर से, तो अब पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र को पार कर जाएगा, फिर दोबारा लौट कर नहीं आएगा। एक सेकेंड में दो दश ग्यारह दशमलव दो किलोमीटर इतनी तेज़ी से फेंकना है। लेकिन चंद्रमा पर यह बहुत कम है, केवल दो दशमलव तीन आठ किलोमीटर पर सेकेंड है। इसलिए से यहाँ का वायुमंडल न, चंद्रमा पर मौजूद नहीं है, वह पलायन कर गया है। चंद्रमा की सतह पर बहुत बड़े बड़े गर्त हैं, जिन्हें क्रेटर कहा जाता है। चंद्रमा की सतह पर बहुत बड़े बड़े गर्त हैं, इन गर्तों को क्रेटर कहा जाता है। क्रेटर सबसे बड़ा जो क्रेटर है, चंद्रमा की सतह पे जो सबसे बड़ा क्रेटर mare imbrium है, याद रखिएगा। चंद्रमा की सतह पर सबसे बड़ा जो क्रेटर है, जो गर्त है, mare imbrium है। इसे सी ऑफ़ शॉवर्स भी कहा जाता है, सी ऑफ़ शॉवर्स। बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, चंद्रमा की सतह पर सबसे बड़ा गर्त mare imbrium है, mare imbrium, mare imbrium, इसे सी ऑफ़ शॉवर्स भी कहा जाता है। ये और भी बहुत से क्रेटर के नाम यहाँ दिए गए हैं, जरूरी नहीं है, बस सबसे बड़ा जो क्रेटर है उसको यहाँ पे बता दिया जा रहा है। चलिए आगे देखते हैं। तो इन सब के बारे में हमने देख लिया। क्रेटर मतलब गड्ढे, क्रेटर का मतलब गड्ढे होता है। ये एन सी ई आर टी की डेफिनेशन है। यहाँ पर हमने कहा एन सी ई आर टी बेस है और महेश बर्नवाल की चीज़ों को लेकर पूरा अच्छे से उसको समझने की कोशिश किया जा रहा है। उसमें बताया गया है कि उपग्रह एक खगोलीय पिंड है, जो आसमान में जितनी भी चीज़ें दिखाई देती हैं सब खगोलीय पिंड होती हैं, जो ग्रहों के चारों ओर उसी प्रकार चक्कर लगाता है जिस प्रकार ग्रह सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाते हैं। जैसे ग्रह सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाते हैं, उसी प्रकार से उपग्रह जो होते हैं ग्रह के चारों ओर चक्कर लगाते हैं, इन्हीं को उपग्रह कहते हैं। तो ये तो प्राकृतिक उपग्रह हैं। मानव निर्मित उपग्रह जो मनुष्यों ने अपनी चीज़ों को समझने के लिए, अंतरिक्ष से चीज़ों को समझने के लिए उपग्रह बनाए हैं, एक कृत्रिम पिंड है मानव निर्मित उपग्रह। यह वैज्ञानिकों के द्वारा बनाया गया है, जिसका उपयोग ब्रह्मांड के बारे में जानकारी प्राप्त करने एवं पृथ्वी पर संचार माध्यम के लिए किया जाता है। पृथ्वी से कोई ना कोई उपग्रह वैज्ञानिकों के द्वारा बनाकर अंतरिक्ष में भेजा जाता है, पृथ्वी की कक्षा में स्थापित किया जाता है, पृथ्वी के चारों एक निश्चित कक्षा में, जिससे वहाँ से हम मौसम, संचार और तमाम प्रकार की जानकारी प्राप्त करते हैं। अभी तक भारतीय उपग्रहों में जैसे इनसेट, I R S, एग्रोसेट, ये कुछ उपग्रह हैं जो वैज्ञानिकों के द्वारा बनाकर भेजे गए हैं। इसको याद रखिएगा कि पृथ्वी की सतह पे जो गड्ढे हैं, सबसे बड़ा गड्ढा mare imbrium है, जिसे सी ऑफ सॉर्स कहा जाता है। और सॉरी, पृथ्वी की नहीं, चंद्रमा की सतह पर, चंद्रमा की सतह पर जो गड्ढे हैं इसे mare imbrium कहा जाता है, सी ऑफ सॉवर्स के नाम से भी जाना जाता है।
नील आर्मस्ट्रांग पहले व्यक्ति थे जिन्होंने चंद्रमा की धरती पर सबसे पहले कदम रखा था। नील आर्मस्ट्रांग 21 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर। नील आर्मस्ट्रांग ऐसे पहले व्यक्ति थे जिन्होंने 21 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर 1969 को चंद्रमा की धरती पर सबसे पहले कदम रखा था। 21 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर, ये आप चित्र देख सकते हैं नील आर्मस्ट्रांग का। वहाँ का जो गुरुत्वीय प्रभाव है, पृथ्वी के गुरुत्वीय प्रभाव का एक बटे छः है, छठवां हिस्सा है। इसलिए हम चंद्रमा की सतह पर अगर थोड़ा सा भी जंप करते हैं, उछलते हैं तो बहुत ज़्यादा उछल जाते हैं। इसलिए उसके लिए एक विशेष प्रकार के कपड़े का तैयार किया जाता है। सुपर मून क्या होता है अभी हम लोग पढ़ चुके हैं। जब चंद्रमा पृथ्वी के बहुत नज़दीक होता है तो वह हमको चौदह प्रतिशत बड़ा तथा तीस प्रतिशत अधिक चमकीला दिखाई देता है। इसी को हम लोग पेरिजी कहते हैं या सुपर मून कहते हैं। जो पिछली बार सुपर मून की घटना हुई थी वह 27 सितंबर 2015 को सुपर मून और चंद्रग्रहण की घटना एक साथ हुई थी। तो सुपर मून तो होता ही रहता है क्योंकि जब नज़दीक आता है चंद्रमा पृथ्वी के, लेकिन सुपर मून और चंद्र ग्रहण एक साथ देखने को मिला था 27 सितंबर 2015 को, और नहीं इससे पहले उन्नीस सौ बयासी में हुआ था ऐसा। तो याद रखिएगा 27 सितंबर 2015 को सुपर मून और चंद्र ग्रहण की घटना एक साथ हुई थी। चंद्र ग्रहण हम आने वाले वीडियो में समझेंगे। ब्लू मून क्या होता है? ब्लू ब्लू माने नीला, नीले से कोई संबंध नहीं है हिस्सा इसका, नीले रंग से कोई संबंध नहीं है। हम जानते हैं कि पूर्णिमा होता है, पूर्णिमा जिस रात को चंद्रमा पूरी तरह से निकला होता है, फुल मून, उसे पूर्णिमा कहते हैं। धीरे धीरे हम देखते हैं चंद्रमा बड़ा होता जाता है, एक समय आता है चंद्रमा पूरी तरह से निकल आता है, बड़ा सा गोला सा, उस रात्रि को पूर्णिमा कहते हैं। कभी कभी एक माह में दो बार पूर्णिमा होता है, एक ही महीने में दो बार पूर्णिमा होता है। ये मान लेते हैं पहली पूर्णिमा है और ये दूसरी पूर्णिमा है। जब एक ही महीने में मतलब तीस दिन से कम समय में ही दो बार अगर पूर्णिमा हो जाए तो ये जो दूसरी पूर्णिमा वाला चाँद होता है इसी को ब्लू मून कहा जाता है। जब एक माह में दो पूर्णिमाएँ हो जाती हैं तो दूसरी पूर्णिमा के चाँद को ही ब्लू मून कहा जाता है। इसका और कोई नीले रंग से कोई मतलब नहीं है। ऐसा 2015 में हुआ था, जुलाई महीने में ऐसा हुआ था कि एक पूर्णिमा हुई थी, फिर अगले उसी माह में एक पूर्णिमा और पड़ गई थी, बारह चाँद पूरी तरह से निकल आया था जुलाई 2015 में। कभी-कभी क्या होता है, किसी साल कई महीने ऐसे हो जाते हैं जब दो बार पूर्णिमा हो जाती है। एक ही वर्ष में एक से अधिक ब्लू मून हो जाते हैं, उस वर्ष को ही ब्लू मून ईयर कहा जाता है।
एक ही वर्ष में जब कई ऐसे महीने मिल जाएँ देखने को जिसमें दो बार या दो से अधिक बार पूर्णिमा निकलता हो तो उसे ब्लू मून ईयर कहा जाता है। ब्लू मून ईयर वर्ष 2018 में एक से अधिक ब्लू मून वाले माह थे, इसलिए 2018 को ब्लू मून ईयर कहा गया। 2018 को ब्लू मून ईयर, ये पूर्णिमा की रात है जब पूरी तरह से चाँद निकला हुआ होता है। जब दो बार एक ही महीने में हो जाता है तो उस दूसरी पूर्णिमा को ही ब्लू मून कहा जाता है। ये था चंद्रमा के बारे में। चंद्रमा से संबंधित कुछ उपग्रह जो भेजे गए हैं, चंद्रयान फर्स्ट के देखते हैं। चंद्रयान फर्स्ट 22 अक्टूबर 2008 को लॉन्च किया गया पृथ्वी से। आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा स्थित सतीश धवन केंद्र से लॉन्च किया गया था। याद करिएगा, डेट याद कर लीजिए, 22 अक्टूबर 2008 को सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से। कहाँ पर है? आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा में है। किसके द्वारा किया गया था? P S L V C eleven X. दो तरह के सिस्टम होते हैं। हल्के यानों को लॉन्च करने के लिए पी एस एल वी का प्रयोग किया जाता है, polar satellite launch vehicle. Chandrayaan first को P S L V C eleven six से भेजा गया था। यह 8 नवंबर 2008 को चाँद की कक्षा में प्रवेश कर गया। इस प्रकार अमेरिका, यूरोप, रूस, जापान और चीन यानी इन पाँच देशों के बाद भारत चंद्रमा की कक्षा में पहुँचने वाला छठा देश बन गया 2008 में, जब चंद्रयान को लॉन्च किया था। यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये है चंद्रयान फर्स्ट की कुछ फुटेज। 22 अक्टूबर 2008 India's first mission to the moon ये भेजा गया है। ये चंद्रमा की कक्षा में पहुँचा है। इस तरह का डिजाइन तैयार किया गया था चंद्रयान फर्स्ट का। इसमें बहुत सारी चीज़ें होती हैं। ये ऊर्जा प्रदान करने के लिए सोलर सिस्टम का प्रयोग किया जाता है, जिससे लगातार उसकी बैटरी काम करती रहे और जिस मिशन के लिए भेजा गया है वह आसानी से हो सके। अभी हम लोग 2019 में देखे थे कि चंद्रयान टू लॉन्च किया गया था। पहले 15 जुलाई 2019 तारीख निर्धारित की गई थी, लेकिन कुछ टेक्निकल फॉल्ट होने के कारण इसे 22 जुलाई 2019 को लॉन्च किया गया। इसरो इसका संचालक था। इसरो के बारे में जानते होंगे, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, जिसके अध्यक्ष के सिवान थे। इसे जी एस एल वी की थर्ड के द्वारा लॉन्च किया गया। जी एस एल वी जो बड़े मिशनों के लिए होता है, बड़े मिशन को लॉन्च करने के लिए सिस्टम होता है।
कक्षा में पहुँचने की तारीख 6 सितंबर थी 2019, 22 जुलाई को लॉन्च किया गया, 6 सितंबर पहुँचना था। चंद्रमा की सतह पर इसको सॉफ्ट लैंडिंग करना था। दक्षिणी ध्रुव पर, ये उत्तरी ध्रुव होता है, ये दक्षिणी ध्रुव होता है। अभी तक कोई भी देश चंद्रमा के दक्षिणी वाले हिस्से पर नहीं लैंड किया था। तो चंद्रयान टू को चंद्रमा की सतह पर सॉफ्ट लैंडिंग करनी थी, लेकिन जैसे ही यह दो दशमलव एक किलोमीटर की दूरी पर रह गया था, स्पीड इसको कम करना था, लेकिन स्पीड कम ना हो सकी चंद्रयान टू की। भाई आराम से उतरने के लिए स्पीड कम होना चाहिए, लेकिन स्पीड कम ना हो सकी और वह सॉफ्ट लैंडिंग ना करके हार्ड लैंडिंग हो गई। तेज़ी के साथ जाके चंद्रमा की सतह पर टकराया और दो दशमलव एक किलोमीटर की दूरी पर ही पर से ही हमारा संपर्क चंद्रयान टू से टूट गया। तो हमारा मिशन असफल हो गया। बहुत ही दुखद घटना थी ये। फिर भी कहा जाता है कि ये लगभग 95 परसेंट मिशन सफल था, क्योंकि इसके और भी जो पार्ट थे वह विक्रम रोवर उस पर अभी तक काम कर रहा है। ये चंद्रयान टू कुछ इस तरह से डिजाइन किया गया था, देख सकते हैं आप, एक बार में तस्वीर नहीं आ पा रही है ये। तो चलिए आज के लिए इतना है। Competition fighter देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।